अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जयंती झा और आप देख रहे हैं Spark News.
Loan moratorium पर supreme court में याचिका दायर है, फिर भी फैसले का इंतजार बरकरार है। supreme court का रुख इसलिए तय करना पड़ा क्योंकि आरबीआई की नई Moratorium स्कीम उतनी कारगर नजर नहीं आई, पर आरबीआई की नई Moratorium स्कीम को शायद ठीक से समझा नहीं गया। असल में आरबीआई ने ये स्कीम उन लोगों को सुविधा देने के लिए लाई है जिन्हें कोरोना की दूसरी लहर ने एक बार फिर कर्ज तले दबा दिया है। क्योंकि कोरोना में भले ही लॉकडाउन क्यों ना लग जाए, अर्थव्यवस्था ठप्प क्यों ना पड़ जाए, आम आदमी की जेब खाली ही क्यों ना हो जाए, लेकिन बैंक तो अपनी EMI वसूलेगा ही। इसलिए ऐसे लोग जो सचमुच इस परेशानी का सामना कर रहे हैं, या आसान शब्दों में कहें तो जो लोग अपनी EMI चुकाने की हालात में नहीं हैं, उनके लिए आरबीआई की Moratorium स्कीम संजीवनी से कम नहीं है। आरबीआई ने 6 मई को Moratorium 2.0 का ऐलान किया था, जिसमें आप अपने लोन पीरियड को दो साल तक बढ़ा सकते हैं। इस नई स्कीम में कर्ज धारकों को 25 करोड़ रुपए तक के एक्सपोजर की राहत दी गई है। बस शर्त सिर्फ इतनी है कि आपका अकाउंट 31 मार्च 2021 तक स्टैंडर्ड होना चाहिए, यानी उसमें कोई डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए। अब अगर आप ऐसा सोचकर बैठे हैं कि आपने पिछले साल रीस्ट्रक्चरिंग का लाभ उठाया है तो आप इस नई स्कीम का फायदा नहीं ले सकते हैं, तो ऐसा मत सोचिए, क्योंकि तब भी आप आरबीआई की स्कीम का फायदा ले सकते हैं। लेकिन अगर आप रीस्ट्रक्चरिंग का ऑप्शन चुनते हैं तो आपको इसका तगड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि अगर आपने ये ऑप्शन चुना तो रीपेमेंट पीरियड दो साल तक बढ़ जाएगा। इसलिए आप में से जितने भी लोग इस वक्त EMI का भुगतान कर पाने में काबिल नहीं हैं, उन्हें आरबीआई की इस Moratorium 2.0 स्कीम के बारे में जरूर सोचना चाहिए और इसका फायदा लेना चाहिए। Spark News के लिए जयंती झा की रिपोर्ट।
तो अगर आपके दिमाग में इस वीडियो को देखने के बाद कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।